गंपदी बापा मोर्या की गूट से मुंबई की सड़कों पर कुछी देर में सैलाब आने वाला है क्योंकि 11 दिनों तक चलने वाले गणी शोटसफ का आज समापन होने वाला है लाल बाग की राजा को भी विदा करने की तैयारियां शुरू हो चुकी है ऐसे में आज सुभे उतर आरती के बाद बापा की जो मुर्ती है उसको यहां से आगे की तरफ ले जाएगा जिसके बाद लाल बाग बाजार से लेकर मुंबई की मुख्य जगों पर बापा की मुर्ती को गुमाया जाएगा और उसके बाद सुभे कल यानि कि इनका विसर्जन किया जएगा ऐसे में गंपती बापा की मुर्ती को आप देख सकते हैं कि उनके जो तमाम सोने के आभूशन होते हैं उनको निकाला जा रहा है क्योंकि विसर्जन के दौरान आभूशनों को नहीं रखा जा सकता उसके साथ साथ जब गंपती बापा की बिदाई शुरू होगी तो इस तरह की जो नोट से बने हुए हार है दुरुआ यानि की धूप से बने हुए जो फूल से बने हुए हार है वो उनको पहनाते जाएंगे तो ये एक खूपसूरत तस्वीर लालबा की गली में नजर आती है आम तोर पर यहां पर काफी जादा भीड देखने मिलती है लेकिन गंपती बापा की बिदाई होने वाली है तो उसको लेकर तमाम तयारियां भी शुरू हो गई है लालबा के बाजार के एक बार फिर से तस्वीर दिखा है यहां पर जो मंडल की कारे करता है उनकी तरफ से नाच गाने का जो संगीत है वो शुरू हो गया है पारमपारिक कोली महिलाएज होती और ये जो तस्वीर आप एक यहाँ पर देख रहे हैं ऐसे तस्वीरे मुंबई की पूरी सडकों पर नजर आने वाली है क्योंकि अब 11 दिनों तक चलने वाले इस महापर्व का आज समापन होगा अगले बरस दो जलदी आके साथ गंपती बापा को बिदाई दी जाएगी इस पूरी गली में जो है गंपती बापा जब यहां से निकलेंगे इस तरह की जो हार है नोरों से बने पूर से बढ़ी जो हार है और यहां पर लगातार फूलों की वर्षा आप देख पाएंगे जब आर्थी का वक्त होगा तो ऐसे ने इसी तरह गंपती बापा मोर्या की गूंज जो है वो मुंबई की सडकों पर सहलाब की तरह सुनाई देने वाला है क्यामर पर संदेविंदर द्याल करके साथ मैंने पर सादू बेंजा टीवी में दो हुआ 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 है